नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। दोस्तों, सफलता पाने के लिए लोगों की अपनी राय होती है। कोई कहता है इंटेलिजेंट होना चाहिए, कोई कहता है हार्ड वर्कर होना चाहिए, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, बट मेरा एक ही लॉजिक था, है, रहेगा। सफल होने के लिए हमें किसी एक अन्य व्यक्ति पे खुद से ज़्यादा यकीन करना होता है, खुद से अधिक विश्वास करना होता है। वो व्यक्ति हमारे टीचर हो सकते हैं, हमारे गुरु हो सकते हैं, वो भगवान हो सकते हैं, हमारे पेरेंट्स हो सकते हैं। मेरे साथ एक ऐसा परिवार बैठा है, ये तीनों मेरे लाडले बेटे शंभूदयाल जी अग्रवाल साहब, उनको नमस्कार करते हुए बात शुरू करूं। आप नीमका थाना के पास गांव है चिंचडोली। शंभूदयाल जी अग्रवाल एक व्यवसायी हैं। ये तीनों बेटे बेटियां आपके बच्चे हैं। आप निखिल अग्रवाल हैं, आईआईटी दिल्ली में हैं। आप डॉक्टर वर्षा हैं, एसएमएस से अपनी डिग्री पूरी कर चुके हैं एमबीबीएस की। आप तनीषा अग्रवाल हैं जो NEET 2023 दिया है और जिसका संभावित स्कोर 685 बन रहा है। दोस्तों, इस परिवार का एक दशक का संबंध है CLC के साथ। सबसे पहले 2013 में आपकी बुआ की बेटी अंशु अग्रवाल यहाँ आई, वो सिलेक्ट हुई। उसके बाद आज 2023, एक दशक, 10 साल से एक परिवार एक संस्था से जुड़ा हुआ है और एक पिता शंभूदयाल जी के दो बेटियां और एक बेटा, तीनों सिलेक्ट हैं। आपका परिचय देते हुए सबसे पहले दो वर्षा अग्रवाल का, जो इलेवेंथ करके ट्वेल्थ में CLC आई थी और ट्वेल्थ के भी दो माइनर होने के बाद आई थी। बट इस बच्ची का, इस मेरी लाडली बेटी का पूरा विश्वास था अपने CLC पे, अपने बॉस पे। आपने ट्वेल्थ के साथ उस समय 2018 NEET में 460, 460 रैंक लेके एसएमएस से अपनी एमबीबीएस की डिग्री कंप्लीट की है। उसी के पास बैठा निखिल अग्रवाल, जो उसका छोटा भाई है, इलेवन ट्वेल्थ आपने CLC से किया। साहिल ने कहा नहीं यार निखिल मजा नहीं आया, आपने साहिल के कहने से JEE एडवांस की 2700 की रैंक को ड्रॉप कर दिया और आप वापस CLC आए। उसके बाद बी बिल्डिंग रहे और आपने वापस तैयारी की। आज आप आईआईटी दिल्ली में अपनी डिग्री कंप्लीट कर रहे हैं। कि छोटी बहन तनीषा अग्रवाल को यहाँ छोड़ा, इलेवन ट्वेल्थ में यहाँ रही हॉस्टल में, और इस साल आपका ट्वेल्थ के साथ NEET 2023 का संभावित स्कोर 685 बन रहा है। तीनों बच्चे हॉस्टल में रहे। हॉस्टल में रहने का मतलब है कि एक बेटे की तरह, बेटी की तरह, औलाद की तरह इनको पाला CLC ने। क्या कहते हैं मेरे बच्चे? मैं चाहता हूं सबसे पहले मेरी लाडली बेटी डॉक्टर वर्षा अग्रवाल अपनी बात रखे।
मैं यहाँ पे CLC के अंदर 2017 में आई थी और 2018 में NEET का एग्ज़ाम दिया था। एक ही साल मैं यहाँ रही थी, बट रिलेशन इतने स्ट्रॉन्ग है कि आज भी मतलब हमें नहीं लगता कि पाँच साल हो चुके हैं, सेम टू सेम रिलेशन आज भी कंटिन्यू कर रहे हैं हम लोग। ये इसी का रीज़न यही है कि क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम 18 में पास आउट हो गए थे, अब स्टूडेंट हैं तो अब बॉस को कोई मतलब नहीं है। बॉस अभी भी हमें कांटेक्ट करते हैं, अभी भी अगर जयपुर आते हैं तो वो हमें पूछते हैं और वैसे भी फ़ोन करते रहते हैं, भले हम हम करें या नहीं करें लेकिन वो हमें कर लेते हैं। तो इस वजह से आज भी सेम टू सेम रिलेशन हमारे बने हुए हैं।
तो आप ये कहना चाहते हैं कि भाई स्टूडेंट कोई भी संस्था में आए तो सबसे पहले उस संस्था के साथ एक पारिवारिक वातावरण बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बारह महीने या साल दो साल बच्चा रहता है तो यदि वो कस्टमर बन के रहेगा, ग्राहक बन के रहेगा तो शायद उसको वो पढ़ाई इंजॉय नहीं होगी।
क्योंकि दो साल जब आप रहते हो और एक ऐसे माहौल में जो बहुत कॉम्पिटिटिव माहौल है, इतना स्ट्रेस होता है और एक सत्रह अठारह साल का बच्चा बहुत इमेच्योर होता है, तो उस माहौल के लिए मतलब फेमिलियर इन्वायरमेंट, हम भी आज बाहर पढ़ाई करते हैं तो हमें भी चाहिए कि एक फेमिलियर इन्वायरमेंट बने ताकि हम एकदम रिलैक्स होके पढ़ सके।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम घर वालों की तरफ ये ना रहे कि हम घर जाना है घर जाना है, अगर एक तरफ झुकाव रहेगा तो पढ़ाई नहीं हो पाएगी। वहाँ पे कॉन्स्टेंटली वहाँ पे आपका दिमाग होना चाहिए, तो उसके लिए फेमिलियर इन्वायरमेंट होना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए
और उसके लिए फिर संस्था से अच्छा आपका दोस्त नहीं हो सकता कोई। और दोस्तों CLC NEET और JEE दोनों पैरेलल है। एक पिता की दो बेटियां डॉक्टर है, एक बेटा आईटीएन है, तो निश्चित रूप से CLC JEE हो NEET हो दोनों पे अपना परफेक्ट काम करती है। बस आपको ट्रस्ट करना है। एक लाइन जो नए एडमिशन लेने वाले हैं वर्षा या नए जो गार्जियंस हैं, एक मैसेज आप क्या देना चाहोगे CLC की तरफ से?
मैं यही कहना चाहूँगी कि एक बार आप CLC पे भरोसा करके देखें, एक बार यहाँ पे आएंगे, एक एक बार अगर आप यहाँ गए तो आप यहाँ से छोड़ के नहीं जा पाएंगे फिर।
क्या बात है, थैंक यू. ये मेरी बहुत लाडली बेटी वर्षा अग्रवाल। तो ये बेटी वर्षा के विचार थे। अब मैं निखिल पे आता हूँ। ये साहिल का बहुत प्रिय है, वर्षा मेरी बहुत लाडली बेटी है और ये हम सबकी लाडली है तनीषा। तो, तो निखिल है, तो निखिल आपने सत्ताईस सौ की JEE एडवांस की रैंक को छोड़ के वापस आपने रिस्क ली और अब कौन सी ब्रांच पर आपका आगे प्लान क्या है, आप CLC में कहाँ रहे, CLC के बारे में आपका विचार क्या है, अन्य जो नए बच्चे हैं गार्जियन उनको आप क्या कहना चाहेंगे प्लीज?
जैसे बॉस आपने सबसे पहले एक शब्द यूज़ किया था ट्रस्ट, तो मेरी रैंक की मैटर मैं बाद में लाऊंगा। सबसे पहले ट्रस्ट का एक उदाहरण देता हूँ मैं आपको। जैसे हमारे घर से पहला एडमिशन आया था 2013 में, वो मेरी कज़न सिस्टर थी अंशु अग्रवाल, वो जो अभी M R U H S Jaipur से अपनी डिग्री कंप्लीट कर चुकी हैं, और उनके भाई भी थे आशीष अग्रवाल जो जामनगर से अपनी डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं। और अभी 2023 में मेरी छोटी बहन का selection हुआ है जिसके मार्क्स 685 है। तो आप देख सकते हैं 2013 से 2023 ये एक पूरा डिकेड हो चुका है। और उसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरी दो छोटी बहनें अभी CLC में पढ़ रही हैं जो अगले साल एग्जाम देंगी, तो ये 11 साल का सफ़र है। तो इससे बड़ा और क्या एग्जाम्पल होगा कि, कि किसी कोचिंग पे आपका कितना ट्रस्ट कर सकते हो। इसी ट्रस्ट का एक बड़ा उदाहरण ये था कि मेरी बारहवीं के साथ 2700 रैंक थी JEE एडवांस में, तो मैंने साहिल सर के केवल एक बार कहने पे मैंने वापस आने को तैयार हो गया, क्योंकि मुझे भरोसा था कोचिंग पे, मुझे भरोसा था इनके टीचर्स पे, मुझे भरोसा था कोचिंग के डायरेक्टर पे कि मैं अगर एक साल और मेहनत करूंगा तो और भी अच्छा रिजल्ट बना पाऊंगा।
यस, तो उसके बाद आपका रैंक आया अभी ब्रांच क्या आपका देख
998। मैं मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग ब्रांच में हूँ आईआईटी दिल्ली की, अभी नई ब्रांच।
जो एक बहुत लेटेस्ट और एक बहुत न्यू ब्रांच है एक।
हाँ, अभी मैं थर्ड ईयर पूरा कर चुका हूँ अपना।
आप क्या कहना चाहेंगे नए एडमिशन को, नए गार्जियन को, नए स्टूडेंट्स को जो नए आना चाहते हैं?
मैं नए गार्जियंस को बस यही कहना चाहूँगा कि आप एक बार बस आके देखें, आपको माहौल का पता चल जाएगा अपने आप। अपने बच्चे को ऐसी कोचिंग में रखना चाहेंगे जहाँ का डायरेक्टर उनसे बातें भी नहीं करता, या फिर एक ऐसी कोचिंग में रखना चाहेंगे जहाँ का डायरेक्टर 24 घंटे आपके बच्चे के लिए अवेलेबल रहेगा, आप कभी भी जाके बात कर सकते हो। एज ए मैं जब न्यू एडमिशन था तो मुझे कभी भी झिझक नहीं हुई, बॉस से जाके सीधा असेंबली के बाद भी मैं बात कर सकता था।
असेंबली रोज़ाना शाम को खाना खाने के समय बॉस विजय ग्राउंड जो मतलब काफ़ी बड़ा ग्राउंड है, वहाँ पे सभी बच्चे लाइक 2000 बच्चे होंगे कुछ, उन सभी के साथ में मिलके हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं। हनुमान चालीसा तो एक बहाना है, मतलब ये तरीका ये होता है कि वो सबसे मिलना चाहते हैं, किसी को कोई दिक्कत हो तो तुरंत उसी समय बॉस के पास आ सकते हैं, वो दिक्कत रिजॉल्व हो जाएगी, तुरंत की तुरंत रिजॉल्व होती है, ऐसा कुछ नहीं है। बॉस ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपके लिए अवेलेबल रहेंगे।
आप असेंबली रोज आते थे?
हाँ।
आप भी असेंबली रोज आते थे, आप भी रोज असेंबली आते थे। तो दोस्तों NEET हो या JEE हो, दोनों पे पैरेलल काम करने वाली आपकी अपनी CLC. एक निखिल, आपके परिवार से शायद दस एक बच्चे सेलेक्ट हो गए होंगे, बुआ जी के, मौसी के, परिवार के, सब है ना। मतलब पिछले ग्यारह साल में दस बारह बच्चे मेडिकल में, M B B S, I T या एन आई टी में सेलेक्ट हैं। एक पिता के तीन बच्चे हैं, तीनों बच्चे एक एस एम एस डिग्री कर चुकी है, एक आई टी दिल्ली में है, रही है, सिक्स एट्टी फाइव है, तो नो डाउट मौलाना आज़ाद या लेडी हार्डिंग जो भी लेना चाहेगी उसको कॉलेज मिल जाएगी। दोस्तों इससे बड़ी खुशी किसी शिक्षक के लिए हो नहीं सकती। ऐसे परिवारों से मिलता हूँ, ऐसे बच्चों से मिलता हूँ ना, तो मुझे खुद पे बहुत फक्र होता है, खुद पे बहुत नाज होता है कि भगवान ने, मेरे भाई गुरुदेव ने, मेरे नाथ जी ने मुझे एक नोबल प्रोफेशन दिया, शिक्षक का, टीचर का। तो ये चीज़ें हैं और बात का एक हिसार है, ट्रस्ट, विश्वास। मुझे आज भी याद है वर्षा CLC जब थी तो फिक्स था, जब हॉस्टल से निकलती, खाना खाती, मेरे से मिलती, असेंबली जाती, उसके बाद कैंप में बैठती, तो ये पूरा प्रोसेस था इसका। तो ये एक पूरा परिवार जुड़ा हुआ है। और अब मैं मिलाने जा रहा हूँ हमारे इस परिवार के सबसे छोटे बेटे से। ये हमारी तनिषा है जो तनोट हॉस्टल में रही और बारहवीं के साथ इसका स्कोर सिक्स एट्टी फाइव बन रहा है। और तेरी कजन सिस्टर भी थी ना राधिका, उसके भी सिक्स ट्वेंटी के आसपास बन रहे हैं।
राधिका बंसल।
तो आपके तो बड़ी बहन डॉक्टर थी, बड़ा भाई आईटी ने, तो आपको CLC में वातावरण मिल गया था पारिवारिक। तो और बताएं, दो साल की जर्नी कैसी रही? क्योंकि ट्वेल्थ सिक्स एट्टी फाइव बड़ा स्कोर होता है बेटा।
जैसे कि जब हमारी ऑनलाइन क्लासेस तीन मई 2021 से शुरू हुई थी और मैं यहाँ पे ऑफलाइन में 10 सितंबर 2021 को आई थी। उसके बाद से मैंने बॉस को फॉलो किया, जैसे जैसे बॉस बोलते थे, मतलब जो भी उनका शेड्यूल था, क्लासेस लेना, कैंप, असेंबली वगैरह, इन सबको फॉलो किया और आज मेरा स्कोर 685 है। बॉस एज ए फादर केयर करते हैं।
एक आपके परिवार की फोटो है, आशीष के फंक्शन आप सब लोग आए थे। तो दोस्तों ये एक अग्रवाल परिवार है, शंभू जी का परिवार, नीमका थाना चिंचोली गांव का। आपके तीनों बेटे बेटे, दोनों बेटियां और एक बेटा आपका सेलेक्ट है। मैं एज ए संस्था प्रधान या हेड ऑफ फैमिली कह सकता हूं कि आप शंभू जी की तरह, वर्षा की तरह, तनिषा की तरह, निखिल की तरह विश्वास करते हैं। तो मैं वही श्रवण हूँ, चाहे NEET हो या JEE हो, आप आए CLC, जुड़े CLC के साथ। दोस्तों नेक्स्ट सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, वो चाहे प्री फाउंडेशन हो, चाहे फाउंडेशन हो या टारगेट हो, NEET है, JEE है, आप सब जानते हैं इस बार अपना संस्था NDA भी स्टार्ट कर चुका है। और जिस कैंपस में ये वीडियो बन रहा है, ये हमारा बहुत प्यारा कैंपस है, C I S C L C international school, जहाँ समर सर बैठते हैं। प्री प्राइमरी से लेके ट्वेल्थ साइंस तक का एक बहुत अच्छा स्कूल है। तो दोस्तों आप CLC के साथ जुड़ें, निश्चित रूप से हम आपके सपने बड़े भी करेंगे, पूरे भी करेंगे। नमस्कार।